Hello everyone, welcome back to my channel harshita Aayu lifestyle. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी यहाँ पे ठीक हूँ। happy new year सबसे पहले आप सभी को नए साल की ढेर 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 सारा शुभकामनाएं, ढेर सारी शुभकामनाएं मेरे और मेरे फैमिली की तरफ से आपको और आपके फैमिली को। तो चलिए आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है new year. <laughs> Simple new year. आप लोग न्यू ईयर पे मैं तो यही चाहती हूँ, मेरी यही मनोकामना है, यही प्रार्थना है भगवान से कि आप लोग खूब सारा तरक्की कीजिए, खूब सारा आप लोगों को प्यार मिले और खूब सारा खूब सारा खूब सारा तरक्की मिले, खूब सारा खुशी मिले आप लोगों को। भगवान मतलब हर चीज़ दे जो आप लोग चाहते हो और सही हो। तो और, और एक आप लोग ऐसे ही मेरे चैनल को सपोर्ट करते रहो, ठीक है। एंड धीरे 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 प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, सब्सक्राइबर भी हैं बट लाइक नहीं आते उतने, तो प्लीज़ गाइज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। जो लोग नहीं किए हैं वो लोग, जो लोग नए देख रहे हैं, कितने लोग ऐसे हैं जो कि सब्सक्राइब करने के चक्कर में अनसब्सक्राइब कर देते हैं, तो प्लीज़ गाइज ऐसा मत करो। सब्सक्राइब नहीं हुआ होगा ना तो सब्सक्राइब का जो बटन होगा वो रेड कलर का दिखेगा, अगर आपको नहीं दिख रहा है तो उसको सब्सक्राइब करेंगे तो फिर अनसब्सक्राइब हो जाएगा। प्लीज़ इस बात को समझिए। और चलिए बढ़ते हैं कद्दू के खीर के तरफ से। और हाँ, ये कद्दू का खीर का रेसिपी जो मैं लाई हूँ ना, ये बहुत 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 ज़्यादा इजी है। आप स्टूडेंट हो तो भी जल्दी से बना करके खा सकते हो और जेंट्स भी बना सकते हो अगर आप रूम पे रहते हो, जैसे कि मेरे हस्बैंड रहते हैं, आ, <laughs> मैं यहाँ रहती हूँ, मेरे हस्बैंड जॉब पे रहते हैं, तो वो भी बना सकते हैं, बहुत ईजी है। आ, और क्या कहते हैं, और लेडीज़ का तो बात ही छोड़िए, पंद्रह मिनट के अंदर ये बन जाता है, बहुत ही बहुत बहुत टेस्टी यमी होता है। तो प्लीज़ वीडियो को वॉच करें लास्ट तक और सीख ले। और हाँ, जिन्हें आता है वो भी अपना तरीका बताएं। वैसे तो कद्दू चार पांच तरीके से बनते हैं, वैसे मैं, मैं जो तरीका है ना सबसे इजी वाला बताई हूँ, तो आप लोग भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा अगर इस तरह से बनता होगा तो, और नहीं तो आप लोग ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कैसा लगा, ठीक है। तो फिर से मैं बोल रही हूँ, happy new year to all. आप लोग बहुत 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 ज़्यादा खुश रहिए पूरे साल और बस भगवान आप लोगों को खूब तरक्की दे। एंड चलिए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा बकबक नहीं करते हुए।
हाँ जी गाइस, तो यहाँ पे लौकी के खीर, लौकी को इस तरीके से, कुछ इस तरीके से टुकड़े में काट ले। मैंने वो रख दिया था उतना, उसके बाद में मैं सोची कि नहीं शूट कर लेती हूँ। तो इस टुकड़े में इसी तरह से टुकड़े में काट दे और उसके बाद में डाल दे इसको कुकर में, सारे को कुकर में डाल दे, मतलब जितना जितना आपके कुकर में अट सकता है उस हिसाब से अपना डालें। मैं यहाँ पे आधी लौकी डाल दी हूँ क्योंकि बड़ा लौकी था तो कम से कम एक के जी के बराबर मैं डाल दी हूँ। और कुकर थोड़ी सी बड़ी है तो मेरे में आ भी गया, आ भी गया।
बड़े कुकर में आ जाते हैं ना ढेर सारे चीज़, तो इसी की वजह से। और इसे कुकर को बंद करके आपको चार से पाँच सीटी लगा देने हैं। तो मैं बंद करके चार से पाँच सीटी लगाऊँगी और उसके बाद में खोलूँगी कुकर को, इसलिए क्योंकि वो पूरा अच्छे तरीके से गल जाता है और उसका पानी जो है वो बाहर आ जाता है। तीन से चार सीटी देखिए यहाँ पे मैं दिखाई हुई हूँ। अब तीन से चार सीटी लगने के बाद में मैं कुकर को खोल रही हूँ। तो देखिए कि कुकर को खोलने के बाद में क्या हो रहा है। हमें यहाँ पे हर एक दस घंटे, दस दस मिनट पे, दस पंद्रह मिनट पे चलाते रहने हैं जब तक कि इसके पानी सूख ना जाए। और इसमें डालने हैं क्या, इसमें डालने हैं एक से डेढ़ चम्मच घी। देसी घी, गाय का घी हो तो वो बहुत अच्छा, वरना भैंस की घी भी चल सकती है या फिर मार्केट वाला घी भी चल सकता है। वैसे मेरे घर में होममेड होममेड है ये गाय का घी, तो वो मैं डालूँगी इसमें। और देखिए कि जैसे जैसे मैं चला रही हूँ, मतलब कुछ कुछ देर पे दस पंद्रह मिनट पे मैं चला रही हूँ, वैसे में पानी सूखता जाएगा सूखता जाएगा। अगर आपका मन कर रहा है कि पानी को इसी में रहने दे, क्योंकि लौकी का जो मेन ताकत होता है ना उसके पानी में ही होता है। तो मैं देखिए यहाँ पे घी मैं डाल रही हूँ, मैं इसलिए क्या कहते हैं, आ, इसलिए पानी को उसी में सुखा देती हूँ ताकि उसका वो ख़त्म नहीं हो, उसका ताकत जो हो वो ख़त्म नहीं हो, इसीलिए। तो आपको मन करे तो आपको, आप उसमें का जो एक्स्ट्रा पानी है, एक्स्ट्रा वाटर है जो कि कद्दू से निकला हुआ है, उसको आप हटा भी सकते हैं। मेरे जब ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर मैं हटा देती हूँ। देखिए कितना भरा हुआ था, लेकिन गल गल करके, और ऐसे ही आपको चमची से मारते रहना है या फिर आप जिस चीज़ से चला रहे हो उस स्पून से मारते रहना है, ठीक है। मारते रहने से क्या होगा कि छोटा छोटा पीस बन जाएगा, क्योंकि ये ऑटोमेटिक गला हुआ रहता है तो इसको घिसने का ज़रूरत नहीं। और घिसने की वजह से कितने टाइम में ऐसा होता है कि हाथ वाथ कट जाते हैं, तो ये ये प्रॉब्लम नहीं होंगे आप, आपके। तो कुछ इसी तरह से चम्मच से दबाते रहना है, इसको मारते रहना है ताकि छोटे छोटे पीस में बंट जाते हैं। ऐसे में बहुत ही अच्छे से ये गल, गला हुआ तो रहता ही है, लेकिन पीसेस में बढ़ जाते हैं, छोटे छोटे बिल्कुल ही हो जाएंगे। तो देखिएगा लास्ट का लुक देख करके ही आपको लगेगा कि बहुत ही यम्मी बना होगा, बहुत ही स्वादिष्ट बना होगा। और सबसे पहली बात कि घिसना मुझे ना उस काम में मन नहीं लगता जिसमें कि ज़्यादा देर लगता है, तो ज़्यादा देर घिसना फिर हाथ कटने का डर, ये सब चीज़ इसमें तो नहीं होता है कम से कम, और टेस्टी भी बनते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ कि देखो ऐसे ऐसे मतलब थोड़ा सा करने पे ना छोटा छोटा हो जाता है टुकड़ा इसका, तो पूरे अच्छे से खीर की तरह हो जाएगा, बिल्कुल ही मैश हो जाता है। मैश कीजिएगा तो, या फिर मैशर है तो उससे भी आप कर सकते हैं, आपको जिस तरह से चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा गीला मतलब बिल्कुल ही बारीक चाहिए तो बारीक कर सकते हैं, या फिर टुकड़े में चाहिए तो टुकड़े में भी हो जाएगा आपका।
और इसमें डाल दीजिएगा आप इलायची लास्ट में लास्ट में मैं बता दे रही हूँ क्योंकि मैं वो शूट नहीं कर पाई। इलायची आपके पास में जो भी ड्राई फ्रूट हो वो डाल दीजिए और इलायची मैं सजाई हूँ, लास्ट में आपको दिखने को मिलेगा। देखिएगा कि बन के कैसा उभर के आया है। तो इसे चलाते रहना है दस से पंद्रह मिनट के मिनट पे, दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट पे मैं हर बार बोल रही हूँ, तो आप लोग प्लीज़ चढ़ा करके बंद करके चले मत जाना। दस से पंद्रह मिनट के बाद में आपको चलाना है, देखते रहना है ताकि जले नहीं। तो देखिए मेरा मतलब ऑलमोस्ट हो चुका है, भुन चुका है। तो मैं अब मिक्स करूँगी इसमें शुगर यानी कि चीनी। देखिए मेरा यहाँ पे मैं ये दिखा रही हूँ कि मेरा भुजा मतलब कि ये बहुत ही अच्छे से हो गया है, पानी उसका ऑब्जॉर्ब हो गया है, सूख गया है। तो मैं यहाँ पे शुगर ऐड करूँगी, आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कीजिए। मतलब वैसे लौकी में तो थोड़ा सा ज़्यादा शुगर जाता है क्योंकि लौकी पानी वाले होते हैं, तो इसी की वजह से कोई टेस्ट ही नहीं होता, तो इसीलिए थोड़ा सा चीनी ज़्यादा जाता है। और मेरे पापा जी को चीनी पसंद है ज़्यादा, ज़्यादा मीठा खाते हैं। तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग ये शुगर डालें यानी कि चीनी। और इसे भी आपको फ्राई करना है, फ्राई करते रहिए करते रहिए, ऑटोमेटिक वो दिखेगा जब ही कलर चेंज हो जाएगा इसका। तो देखिए कलर पहले वाइट था और अब कै, अब कैसा कलर है, क्रीम कलर का कलर हो गया है। इसका धीरे धीरे कलर चेंज होते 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 मैं दिखाऊंगी कि कैसा कलर हो जाता है। और लास्ट में देखिएगा कितना प्यारा सा, और खाने में तो वाव, मैं क्या बताऊं कि यम्मी यम्मी वाला फील आता है। देखिए बिल्कुल आ, मतलब ब्राउन टाइप का कलर आना शुरू हो जाएगा, गोल्डन गोल्डन टाइप का। तो वो आप उसके बाद में इसे गैस के फ्लेम को बंद कर दें और उसके बाद में आप क्या करें कि इलायची, ड्राई फ्रूट्स ये सब चीज़ों से सजा दें। मिल्क डालना अभी बाकी है, मिल्क डाल करके मैं लास्ट का ये प्रोसेस इसलिए मैं पहले बता रही हूँ क्योंकि लास्ट का मैं शूट नहीं कर पाई हूँ, क्योंकि आ, मतलब थोड़ा सा हो जाता है ना, बच्चा घर में रहते हैं ना, बच्चा जो जिस घर में रहता है थोड़ा सा प्रॉब्लम होता ही होता है। तो मैं यहाँ पे मिल्क डालूँगी, आपको मलाई के साथ में आपको मिल्क पसंद है तो मलाई के साथ, या फिर आ, मतलब गाढ़ा मिल्क आपको डालना है, चाहे जैसे भी डालो, मतलब गाढ़ा करके अगर मिल्क डालते हो ना आप तो बहुत ही और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसे करके इसे डाल करके चला करके और कुछ देर छोड़ करके दस मिनट छोड़ करके हमें गैस के फ्लेम को बंद कर देना है, ठीक है। थोड़ा सा ये फ्राई हो जाए उसके बाद में बंद कर देना है मिक्स करके अच्छे से। गरम दूध करके डालें, गरम दूध। और इसके बाद में आपको सजा लेना है अच्छे से, ठीक ना। लास्ट में मतलब आपको पसंद हो तो, वरना इलायची डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे बाबू मस्ती कर रहा था, गाना गा रहा था ऐसे ही। और उधर जो प्लास्टिक में है ना वो कचड़े जो है किचन के हो जाते हैं ना काटने में, जैसे लौकी ही छिली तो वो सब, इसलिए।
तो यहाँ पे बाबू परेशान कर, यहाँ पे देखिए मैं इलायची डाल दे रही हूँ। मैं ड्राई फ्रूट बाद में डाली थी, इलायची भी डाल करके मिक्स कर दी हूँ। और देखिए किस टाइप से बन करके उभर करके आया, बिल्कुल गोल्डन गोल्डन सा। तो देखिए कि बनाने के बाद में क्या मतलब कैसा दिखता है वो आपको अभी दिखेगा। जी हाँ जी गाइस, तो बनाने के बाद में कुछ इस तरह से खीर दिखता है और सजाने के बाद में।
हाँ जी गाइस, तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिलहाल मेरा बाबू शायद जग गया है तो मैं जा रही हूँ। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मैं छत पे आकर के आज वीडियो बनाई हूँ तो शायद वो नीचे जग चुका है, तो मैं जा रही हूँ। फिलहाल के लिए tata bye bye, next video में फिर से मिलती हूँ।